प्रोग्रामिंग सीखने के लिए डेटा टाइप सीखना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला डेटा टाइप आता है इंटीजर। इंटीजर सिर्फ होल नंबर स्टोर करता है, जिसमें one two three four five six seven कोई भी थाउजेंड लाख जो भी नंबर आप स्टोर करना चाह रहे हो, बस वो होल नंबर में होना चाहिए, यानी डेसिमल नहीं होना चाहिए या ना ही फ्रैक्शन होना चाहिए। सिंपल। उसमें नेगेटिव नंबर्स भी अलाउ होते हैं, तो इंटीजर डेटा टाइप यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। उसके बाद फ्लोट डेटा टाइप आता है, जो कि इंटीजर का सुपर वर्जन है। उसमें डेसिमल्स भी आप स्टोर कर सकते हो, उसमें आप होल नंबर्स भी स्टोर कर सकते हो, उसमें आप नेगेटिव नंबर्स भी स्टोर कर सकते हो। Basically every number that exist in the real world is allowed to be stored in float. अच्छा, उसके बाद आता है बूलियन। बूलियन बहुत सिंपल डेटा टाइप है और बहुत सिंपल पर्पसेस के लिए यूज़ होता है, जैसे कि स्टेट बताने के लिए कोई प्रोग्राम की या कोई सिचुएशन की। फॉर एग्जांपल, आप डेटा कोई ढूंढ रहे हो किसी फाइल में से, तो उसका स्टेट बता देगा आपको बूलियन के थ्रू, जैसे फाउंड इक्वल्स टू ट्रू, सही है। तो आप ये ट्रू का मतलब ये बता रहा है कि एक चीज़ आपको मिल चुकी है, अगर वो फॉल्स होगा इसका मतलब वो चीज़ नहीं मिली है। इतना सिंपल है बूलियन। ये तीन डेटा टाइप्स हैं, बाकी डेटा टाइप्स के लिए नेक्स्ट वीडियो में देखिए। Thank you for watching the great student.